कांग्रेस है वो rajasthan में किन नामों को लेकर साथ में आएगी। राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया गठबंधन में दायरा बढ़ेगा तो दरअसल कांग्रेस का हाल कुछ ऐसा है जैसा शायद। नमस्कार, ट्रेंडिंग टॉक में आपका स्वागत है। मैं हूं विशाल सूर्यकांत। ये सियासत है साहब, यहां जीते हुए किले किसी अपने को भी नहीं सौंपे जाते, मगर कांग्रेस गठबंधन के नाम पर इस किले की सियासी चाबी क्या किसी और को सौंपने की तैयारी चल रही है? दिल्ली में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हो रही है और इस बैठक में क्या कुछ खास होगा इस पर ही बात करेंगे। और साथ ही साथ इस बैठक के बाद में कांग्रेस है वो rajasthan में किन नामों को लेकर साथ में आएगी, इस पर लगातार हम खबरें बता रहे हैं। लेकिन इस वक्त कांग्रेस के मन में क्या पशुपेश है, कांग्रेस की उहापोह क्या है, इस पर हम बात करेंगे Trending Talk Show में। कांग्रेस के सामने मुसीबत यह है कि वो स्वधर्म अपनाए या फिर गठबंधन धर्म को निभाने की जो भूमिका है उसकी, उसको पूरा करे। राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया गठबंधन में दायरा बढ़ेगा तो मोदी के सामने चुनौती का बेस है वो कांग्रेस का और बढ़ेगा। मगर rajasthan में कांग्रेस, जैसा कि मैंने कहा कि स्वधर्म और गठबंधन धर्म के फेर में फंसती दिख रही है। चार ऐसे इलाके हैं जिन पर सिलसिलेवार हम बात करेंगे कि किन सीटों पर कांग्रेस के सामने ऐसा संशय बन रहा है, ऐसे पशुपेश के हालात बन रहे हैं। दरअसल कांग्रेस का हाल कुछ ऐसा है जैसा शायर मौज रामपुरी ने लिखा कि जंग में कत्ल सिपाही होंगे और सुरखरू जिल्ले इलाही होंगे। ज्यादा दूर मत जाइए, अभी राज्यसभा चुनाव का जिक्र कर लेते हैं जहां पर कांग्रेस ने क्या किया। स्थानीय नेता कुर्ते में कलफ लगाकर तैयार बैठे थे कि अब दिल्ली से फरमान आएगा, राज्यसभा चुनाव लड़ेंगे, लेकिन दिल्ली ने फरमान दिया छोड़िए बाकी लोगों को, सोनिया गांधी को चुनाव जिताकर भेजिए। दरअसल दिल्ली में बैठे आलाकमान के चेहरे तय करते हैं कि राज्यों की सियासत में क्या और कैसे होना है। ये कांग्रेस की रवायत रही है। rajasthan में कांग्रेस नए गठबंधन करने और पुराने गठबंधन धर्म को निभाने के फेर में ऐसी उलझी है कि चार बड़ी सीटों पर उसकी स्थिति ऐसी हो गई है मानो आगे कुआं और पीछे खाई। कांग्रेसियों को समझ नहीं आ रहा कि वो जाएं तो जाए कहां। चलिए सिलसिलेवार उन चार सीटों की बात करेंगे जिसको लेकर केंद्रीय चुनाव समिति के अंदर भी मंथन हो रहा है। पहली सीट है नागौर। ये सीट कांग्रेस के गौरव का प्रतीक रही है। कई कारण है इसके पीछे। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देश में सबसे पहले यहां से पंचायती राज की स्थापना की, जिसे आज तक कांग्रेस अपनी चुनावी सभाओं में भुनाती रही है, देश को याद दिलाती रही है।
दूसरा, इंदिरा गांधी के सामने जनता लहर में जब पूरे देश में कांग्रेस है वो चंद सीटें जीती थी, उसमें नागौर एक इकलौती सीट थी rajasthan से और नागौर सीट पर नाथूराम मिर्धा हैं वो चुनाव जीते थे। ज्योति मिर्धा उन्हीं की पोती है जिसे अब bjp ने साध लिया है और उन्हें नागौर से अपना उम्मीदवार बना लिया है। ज्योति मिर्धा 2019 का चुनाव Hanuman Beniwal से हार गई थी और उधर अब Hanuman Beniwal खासकर विधानसभा चुनाव के बाद अपने लिए नई संभावनाएं देख रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के गलियारों में गठबंधन की बात हो रही है। मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस Hanuman Beniwal के साथ में कोई गठबंधन करने का रिस्क लेना चाहेगी। इसके पीछे वजह क्या है वो बता दें, क्योंकि इस लोकसभा सीट में 10 विधानसभा सीटें हैं और उसमें 4 सीटें कांग्रेस बड़े अंतर से जीती है। नागौर में हरेंद्र मिर्धा छियालीस फीसदी वोट से चुनाव जीते और यहां Hanuman Beniwal की पार्टी आरएलपी को महज 10 फीसदी वोट मिले और तीसरे नंबर पर रही। इसी तरह मकराना में जाकिर हुसैन गैसावत चुनाव लड़े और करीब छियानवे हजार उन्होंने वोट लिए और यहां पर भी आरएलपी उम्मीदवार केवल 18 फीसदी वोट हासिल कर पाए, तीसरे नंबर पर रहे। डीडवाना में यूनुस खान निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव जीते हैं, जबकि दूसरे नंबर पर कांग्रेस के चेतन डूडी रहे हैं और उन दोनों के बीच में महज 2000 वोटों का अंतर रहा था और यहां भी आरएलपी को 19,000 से कुछ ज्यादा वोट हैं वो मिल पाए हैं। अगली सीट लाडनू की है, जहां मुकेश भाकर 50 फीसदी वोट उन्होंने हासिल किए और यहां पर तीसरे नंबर पर आरएलपी रही। परबतसर में भी यही स्थितियां रही, जहां रामनिवास गवड़िया हैं वो 10,000 वोटों से चुनाव जीते और आरएलपी को यहां केवल 10 फीसदी वोट मिले। ऐसे में न तो राजनीतिक सूझबूझ कहती है और न ही चुनावी गणित इस बात की ओर इशारा करते हैं कि Hanuman Beniwal और कांग्रेस खुले रूप में कभी एक साथ हो सकते हैं। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि बेनीवाल अपनी पार्टी के बजाय कांग्रेस के उम्मीदवार को अपना समर्थन दे दें, एक गुप्त गठबंधन बना लें, क्योंकि कांग्रेस और बेनीवाल दोनों के लिए ज्योति मिर्धा को हराना इस वक्त एक कॉमन फैक्टर है। चलिए दूसरी सीट की बात करते हैं। ये वो सीट है जहां Rahul Gandhi अपनी न्याय यात्रा को लेकर आए थे। मोदी ने एक और अपनी गारंटियों को पूरे होने की गारंटी दे रखी है, वहीं Rahul Gandhi ने भी अपनी मोहब्बत की दुकान के साथ साथ गारंटियों की एक पहली खेप जनता में जारी कर दी। देखिए क्या बोले Rahul Gandhi.
हिंदुस्तान की राष्ट्रपति हैं, मगर उनको सीधा मैसेज दिया गया कि राम मंदिर के इनॉग्रेशन में आप राष्ट्रपति हो, कुछ भी हो, आप आदिवासी हैं, आप अंदर नहीं आ सकती हैं। सोच वहां से शुरू होती है। आपने टीवी देखा, राम मंदिर के इनॉग्रेशन में आपने किसी गरीब को देखा? किसान, मजदूर ना था। कौन था? अंबानी था, अदानी था, बॉलीवुड के पूरी लाइनअप थी, सारे के सारे थे, उद्योगपति अरबपति थे, मगर राम मंदिर के इनॉग्रेशन में एक गरीब नहीं था, एक किसान नहीं था, एक बेरोजगार युवा नहीं था, एक विकलांग नहीं था, कोई नहीं था। एक पांच परसेंट वाला और दूसरा बाकी लोगों का। और किसी भी एरिया में आप देखो, कहीं भी देखो, आपको पिछड़े, दलित, आदिवासी नहीं दिखने वाले।
बांसवाड़ा सीट पर भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस के कद्दावर नेता महेंद्रजीत मालवीय को हथिया लिया और अब कांग्रेस के पास में उस रूप में कोई मजबूत दावेदार बचा नहीं। लेकिन ये लोकसभा और यहाँ की विधानसभा सीटें आज़ादी के वक्त से कांग्रेस का गढ़ रही हैं। ऐसे में याद कीजिए पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का वो बयान जिसमें उन्होंने कहा था मालवीय के जाने पर कि पुराने नेता जाते हैं तो नए लोगों के लिए संभावनाएं बनती हैं। लिहाजा कांग्रेस में एक धड़ा ये कह रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से मुकाबले के लिए यहाँ भारतीय आदिवासी पार्टी या बीटीपी से कोई समझौता कर लिया जाए, लेकिन स्थानीय नेता इससे इनकार कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जिस तरह से अपने दम पर वो विधानसभा चुनाव लड़े थे उसी रूप में हम लोकसभा चुनाव भी लड़ें, क्योंकि बीटीपी या भारतीय आदिवासी पार्टी वो दोनों जिस रूप में अपना दायरा बढ़ा रही हैं, दरअसल में वो कांग्रेस के गढ़ के अंदर ही सेंध लगा रहे हैं, दरअसल वो कांग्रेस की ही दीवारें कमजोर कर रहे हैं। उधर आला कमान है वो गुजरात और मध्य प्रदेश में इन पार्टियों के बढ़ते दायरे का फायदा उठाना चाहती है। ऐसे में डूंगरपुर बांसवाड़ा सीट पर भी कांग्रेस के सामने स्वधर्म वर्सेस गठबंधन धर्म की चुनौती पैदा हो गई है। एक और सीट है जिसका जिक्र कर लेते हैं, करौली भरतपुर, जहां अशोक गहलोत के चहेते और करीबी सुभाष गर्ग भरतपुर में विधायक हैं। उनकी पार्टी राष्ट्रीय लोकदल आरएलडी अब एनडीए का साझेदार बन चुकी है। बड़ा दिलचस्प हो गया चुनाव। ऐसे में सुभाष गर्ग जो विधानसभा चुनाव कांग्रेस के साथ लड़े थे या कांग्रेस के समर्थन के साथ में लड़े थे, ऐसे में अब लोकसभा में bjp के उम्मीदवार के पाले में जा बैठे हैं। ऐसी ही दो और जगह हैं जहां पर लेफ्ट का दखल है और राष्ट्रीय समझौते में गंगानगर, हनुमानगढ़ या सीकर सीट पर आईएनडीआईए गठबंधन के लिए कांग्रेस को सीट छोड़नी पड़ सकती है। शेखावटी में सीकर पर अगर लेफ्ट अड़ा रहा तो कांग्रेस की मुश्किल ये होगी कि नागौर में Hanuman Beniwal और सीकर में लेफ्ट की राजनीतिक एंट्री फिर से हो जाएगी और स्थानीय जिताऊ और दमखम वाले मूल कांग्रेसी नेता उनके लिए दरिया बिछाने में जुट जाएंगे। राष्ट्रीय स्तर पर बनी परिस्थितियां कैसे राज्यों में जाकर पस्त हो जाती हैं, आगे देखिए कांग्रेस में क्या-क्या होता है, केंद्रीय चुनाव समिति क्या कुछ ऐलान करती है, किस रूप में उम्मीदवारों का चयन करती है और उम्मीदवारों की पहली सूची के अंदर कांग्रेस क्या फैसला करती है। केंद्रीय चुनाव समिति कांग्रेस की साफ तौर पर दो हिस्सों में बटी है rajasthan के मुद्दे पर। ऐसे में देखना होगा कि बाड़मेर जैसलमेर में हेमाराम चौधरी हैं वो चुनावी मैदान में उतारे जाएंगे या नहीं, और दूसरा नागौर, सीकर, श्रीगंगानगर और भरतपुर, करौली भरतपुर को लेकर क्या फैसला होता है, और साथ में डूंगरपुर बांसवाड़ा में आदिवासी अंचल को लेकर क्या कुछ फैसला होता है। सभी की नजरें रहेंगी ट्रेंडिंग टॉक में। आज इतना ही, इस वीडियो में इतना ही। जैसे ही राजनीतिक घटनाक्रम बदलेगा फिर आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार।